दोस्तो बोलिवुड के सूपरिस्टार सारुखान की मुवी डंकी बोक्स ओफिस पर 21 दिसंबर को रिलीज हुई थी उसी की अगले दिन साउथ सूपरिस्टार प्रभास की मुवी सालार भी 22 दिसंबर को सिनेमा घरों में रिलीज हुई रिलीज के बाद से दोनों ही फिल्मों में जबरदस्त टकर देखने को मिल रही है वही डंकी ने जहां बोक्स ओफिस पर 29 करोड की ओपनिंग से अच्छी शुरुआत की थी वही दूसरी और सालार ने 90 करोड की ओपनिंग से शुरुआत कर एक नया रिकोर्ड बना दिया सालार साल की सबसे बड़ी ओपनिंग करने वाली मूवी बन गई है वही दोनों ही फिल्मों के साथवे और आठवे दिन के आंकडे भी अब सामने आ गए हैं तो चलिए जानते हैं कि कौन सी मूवी ने कितने रुपे का कलेक्शन किया और कमाई के मामले में कौन सी मूवी टोप पर चल रही है इससे पहले अगर आप परभास या फिर सारुखान को एक बहतरी नभिनेता मानते हैं दिल से लाइक और चैनल को सबसक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो के लाश तक जरूर बने रहना चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले बात करेंगे सारुखान की इस्तारल्ण मूवी डंकी की तो सारू खान की फिलम इलिगल इंविग्रेट को लेकर तयार की गई है फिलम के कलेक्शन को लेकर देखा जाए तो डंकी ने अपने आठवे दिन ठीक ठाक कलेक्शन किया है अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक डंकी मुवी ने अपने आठवे दिन नो करोड रुपए का कारोबार किया है वही फिलम ने कुल आठ दिनों में 161 करोड रुपए भारत से कमा लिये इसके साथ ही दुनिया भर से डंकी मूवी ने अभी तक 305 करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है अब हम बात करेंगे प्रभास की मूवी सालार के बारे में इस फिलम ने अपने पहले दिन से ही बोक्स ओपिस पर सांदार कमाई की है फिलम दर्शकों को काफी पसंदा रही है वही अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक सालार मूवी ने अपने साथ वे दिन 13 करोड 50 लाख रुपे का कलेक्शन किया है फिलम ने देश भर में कुल 308 करोड 90 लाख रुपे कमा लिये है इसके अलावा दुनिया भर में सालार मूवी का बोक्स ओफिस कलेक्शन 450 करोड 70 लाख रुपे तक पहुँच गया है सारुखान की स्टारर मूवी डंकी का निर्देशन राजकुमार हिरानी ने किया है यह है पहली बार है जब सारुखान ने राजकुमार हिरानी के निर्देशन में कोई फिलम की है वहीं फिलम में सारुखान की अलावा तापसी पन्नू, विक्की कोसल और बोमन हिरानी ने भी एहम भूमी का अदा की है इसके अलावा प्रभास की मुवी सालार का निर्देशन प्रसांत नील के द्वारा किया गया है फिलम में पृत्वी राज सुकुमारन, सुरूती हासन, जगपती बाबु जैसे कलाकार नजराए फिलम की कहानी दो दोस्तों की है, वहीं फिलम में जबरदस्त एक्षन देखने को मिला दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ